हेलो दोस्तों, Minta Rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं बना रही हूँ पालक की भाजी। अगर आपके बच्चे भी पालक की भाजी पसंद नहीं करते तो अगर आप मेरे तरीके से बनाओगे तो आपके बच्चे की ये फेवरेट हो जाएगी पालक की भाजी। मैंने पालक की भाजी ली है, उसे मैंने अच्छे से धो लिया है। धोने के बाद उसे हम काट लेंगे। जितना ज़्यादा आपसे बारीक काटते बने उतना ज़्यादा बारीक काट लें, पर मुझसे जितनी ज़्यादा बारीक बन रही है मैं काट करके रख लूँगी। पालक की भाजी ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। अगर आपके बच्चे पालक की भाजी पसंद नहीं करते हैं खाना तो आप मेरे तरीके से बनाओगे तो आपके बच्चे भी पसंद करने लगेंगे और पालक खाने से वे बोर नहीं होंगे। पूरी पालक हम काट करके रख लेंगे। अब हम कुछ मसाले तैयार करेंगे। हमने दो टमाटर लिए हैं जिसे बारीक काट करके रख लिया है। टमाटर का पेस्ट बना लेंगे हम। आप चाहें तो ऐसे भी डाल दें, पर हमने पेस्ट बना लिया है। टमाटर का पेस्ट बना करके एक कटोरी में रख लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ। एक कुकर रखेंगे। आज हम कुकर में बना रहे हैं। दो चम्मच हमने तेल डाला है। जब तेल गर्म हो जाएगा उसमें डालेंगे लहसुन, हींग, अदरक, हरी मिर्ची, प्याज। सभी को मैंने बारीक काट लिया है और इसे अच्छे से फ्राई करेंगे तीन चार मिनट तक। जब प्याज हमारी फ्राई हो जाएगी उसके बाद इसमें हम डालेंगे टमाटर जो मैंने पीस करके अभी रखा था, इसे डाल देंगे और इसे अच्छे से पका लेंगे दो तीन मिनट तक। उसके बाद इसमें मसाले डालेंगे, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, नमक डालेंगे स्वाद अनुसार। इसे भी मसाले को अच्छे से पका लेंगे। टमाटर और मसाले जब हमारे पक जाएंगे उसके बाद इसे हम अच्छे से चला देंगे। अब इसमें हम डाल देंगे पालक की भाजी। जब हमारा टमाटर और मसाले पक जाएंगे। ये भाजी इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है क्योंकि मेरे बच्चे भी भाजी नहीं खाते थे तो मैं भी बहुत परेशान रहती थी, पर मैं कुछ अलग-अलग तरीके से जब मैं पालक की भाजी बनाती हूँ तो वे उंगली चाट चाट कर खाते हैं और उन्हें बहुत पसंद आती है। सारी पालक हम डाल देंगे और कुछ ऐसा ढक्कन ढक देंगे जिससे थोड़ी गैस निकलती रहे। हमने थाली ही ढक दी थी तीन चार मिनट के लिए। हमारी पालक अच्छे से सॉफ्ट हो गई है। अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे मसाला के साथ में। दो तीन मिनट तक और पकाएंगे। जब पालक अच्छे से पक जाएगी उसके बाद दो चम्मच इसमें डालेंगे हम दही। दही डालने से सब्जी का टेस्ट दो गुना बढ़ जाता है। जब दही पक जाएगा उसके बाद मैंने एक चम्मच गेहूं का आटा लिया है। यही एक सीक्रेट है, जब मम्मी दादी लोग बनाती हैं भाजी तो इससे पानी क्यों नहीं निकलता है, क्योंकि उसमें वो एक चम्मच आटा डाल देती हैं तो इससे पानी बिल्कुल नहीं निकलता है।
आटा को अच्छे से पकाएँगे, उसके बाद मैसर से अच्छे से मैश कर देंगे। अब आपको पालक की भाजी को ना पीसने की ज़रूरत है, ना उबालने की, ऐसी इसकी इतनी अच्छी ग्रेवी बनती है। ऐसे आप पालक पनीर भी ऐसे ही बना सकते हैं। मैसर से अच्छे से हम मैश करेंगे, क्योंकि पालक जितनी ज़्यादा सॉफ्ट हो जाती है तो उतनी ज़्यादा अच्छे से मैश हो जाती है। देखो बिल्कुल मैश हो गई है, कोई नहीं पहचानेगा कि ये पालक की भाजी है। अब इसे पकने देंगे तीन चार मिनट तक गैस को स्लो करके। तब तक हमने लिए हैं इसमें अंडे, क्योंकि अभी सर्दी है तो बच्चों को अंडा भी खिलाना ज़रूरी है। तो इसी के साथ में बच्चे पालक भी खा लेते हैं। मैंने अंडा लिया है जिसे हमने चीरा लगा लेंगे, तीन चार अंडे लिए हैं। इसमें एक लंबा कट लगा लेंगे जिससे जब फ्राई करें अंडे तो अच्छे से अंदर तक फ्राई हो जाए और इनमें मसाला भी अच्छे से भर जाएगा। सारे अंडे हम ऐसे ही चीरा लगा करके रख लेंगे। अब एक दूसरी कढ़ाई रखेंगे, उसमें एक चम्मच तेल डालेंगे। जब तेल गर्म हो जाएगा तो अंडे डाल देंगे और इसे चार पाँच मिनट तक गैस को मीडियम करके फ्राई कर लेंगे। थोड़ा सा जब फ्राई हो जाएगा उसके बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा नमक, हल्दी, धनिया, लाल मिर्च, कश्मीरी मिर्च डाल देंगे, जिससे अंडे में अच्छा कलर आ जाएगा। जब कोई भी सब्जी में आप अंडे डालें फ्राई करके तो कश्मीरी मिर्च, लाल मिर्च, नमक डाल करके फ्राई करें, जिससे अंडे में अच्छा कलर रहता है। जब अंडे हमारे फ्राई हो जाएँगे उसके बाद हम इसे भाजी में डाल देंगे। अब देखो भाजी भी एक साइड अच्छे से हमारी पक गई है। अगर आपको पानी डालना हो तो अभी डाल दें। थोड़ा सा हम इसमें पानी डालेंगे। इसे आप चावल या रोटी पराठा के साथ परोसिए, बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगी ये भाजी। हमने एक कप पानी डाल दिया है। इससे बिल्कुल पानी नहीं निकलेगा क्योंकि हमने एक चम्मच इसमें गेहूं का आटा डाला है। क्योंकि कभी-कभी जब पालक की ग्रेवी बनाओ तो उससे पानी अलग होने लगता है, तो आप यही काम करना, एक चम्मच गेहूँ का आटा या एक चम्मच बेसन डालना, इससे पालक की जो ग्रेवी होगी इतनी ज़्यादा देखने में अच्छी लगेगी। एक चम्मच डालेंगे इसमें गरम मसाला। अब अंडे डाल देंगे जो हमने फ्राई करके रखे थे। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे।
अंडे और भाजी को एक साथ चार पाँच मिनट तक और पका लेंगे। गैस को ज़्यादा तेज़ नहीं करना है क्योंकि इसमें आटा है तो नीचे चिपकने लगता है, इसलिए गैस को थोड़ा सा मीडियम करके ही पकाएँगे और बीच बीच में चलाते रहेंगे। हमारी अंडा करी बन कर के बिल्कुल तैयार है। और सर्दियों में आप ऐसी भाजी ज़रूर बनाइए। ये भाजी आपके बच्चों की फेवरेट हो जाएगी अगर आप ऐसे बनाओगे। और कमेंट करके ज़रूर बताना कि मेरा वीडियो आपको कैसा लगा। अगर अभी तक चैनल मेरा सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। इसे आप पराठा, चावल, रोटी के साथ परोसिए, गर्मा गर्म एंजॉय कीजिए। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।